Hello students, so central university admission की इस सीरीज के अंदर आपका फिर से एक बार स्वागत है। Then हम आज अपन बात करते हैं central university of andharapredesh के बारे में। ओके यार, बहुत सारे बच्चे मेरे से क्वेरी करते हैं कि भैया इन जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इंजीनियरिंग कोर्सेज अवेलेबल नहीं है क्या, आप इंजीनियरिंग के बारे में नहीं बताते, हमें तो इंजीनियरिंग की नीड होती है क्योंकि 99% बच्चे जो है इंजीनियरिंग कोर्स करना चाहते हैं। अब मैं बताता हूँ आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के अंदर अगर आप cucet से एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको इंजीनियरिंग कोर्सेज नहीं मिलेगा। जी हाँ, बिल्कुल ठीक सुना आपने, आपको इंजीनियरिंग कॉलेज मिलेगा सेंट्रल यूनिवर्सिटी में। अगर आपको इंजीनियरिंग करनी है तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ दो ऑप्शन है। एक है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा, जहाँ पे आपको ऑलमोस्ट जितने भी इंजीनियरिंग कोर्सेज है वो आपको मिल जाएंगे, computer science, electronic, mechanical, electrical. एक है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कर्नाटका, जहाँ पे जो है आपको इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन एंड एक और इंजीनियरिंग है। ये दो इंजीनियरिंग कॉलेज है, यानी कि cucet है जो कि इंजीनियरिंग कोर्सेज प्रोवाइड करती है आपको जो है किसको जो होता है cucet के बेसिस पे। अगर आपको और कॉलेजों में जितने भी cucet है, जैसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान में अगर आपको इंजीनियरिंग में अगर एडमिशन लेना है तो आपको जेई के थ्रू आना पड़ेगा, यानी कि जोसा में या फिर सीसेब के अंदर अच्छे मार्क्स ला के जेई मेन के अंदर वहां से आप ले सकते हो। अगर आप cucet का एग्जाम देते हैं then you are not eligible for engineering in central university, you are eligible for only for bachelor of bachelor of science and other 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 engineering को छोड़ के जो भी कोर्सेज अवेलेबल होते हैं आप उसमें जो है एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन हाँ, आपके लिए जो है इंजीनियरिंग कोर्सेज अवेलेबल नहीं है cucet के अंदर cucet टेस्ट के द्वारा। ओके ठीक है, इंजीनियरिंग कोर्सेज तो अवेलेबल होता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, लेकिन cucet से वो नहीं मिल रहा, ये आप ध्यान रखें। ओके सो स्टूडेंट्स, आज हम जो है इस यूनिवर्सिटी के कोर्सेज की बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन से कोर्सेज हैं, कितनी कितनी फीस है, कितनी कितनी सीटें हैं और आपको कितने मार्क्स उसके लिए लाने पड़ेंगे। ओके सो चलिए देखते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर, कंप्यूटर मोड है। तो यार ये ये इसके पास कोर्सेस है। जैसे कि अगर अपन चले अंडर ग्रेजुएट कोर्स की ओर, तो अंडर ग्रेजुएट के अंदर पहला इसके पास जो कोर्स है वो बीएससी ऑनर्स का है। Then ये जो है एलिजिबिलिटी प्लस टू है, ड्यूरेशन तीन साल का है, पचास सीटें इसके पास अवेलेबल है। देन पॉलिटिकल साइंस है, ये भी same situation, intermediate C B S E, I C S E या फिर स्टेट बोर्ड से अगर आपने ट्वेल्थ किया है तो पचास सीटें इसके पास भी अवेलेबल है। Then जो है ये B voc travel and management वाला कोर्सेस अवेलेबल है इसके पास। ओके सो इसके लिए भी कुछ कुछ कैटेगरीज दिए गए हैं, जैसे कि वो है ऑलरेडी एक्वायर्ड पचास percent N C N S Q F certificate level in a particular industry sector. And second है स्टूडेंट्स वो है acquired just request it N S Q up certificate level but may like to change their sector. Then ये जो है कुछ कुछ ऑप्शन है इसके पास, आप बी वोक भी कर सकते हो रिटेल मैनेजमेंट एंड आईटी में, एंड पचास सीटें इसमें भी है। देन अब चलते हैं पोस्ट ग्रेजुएट की ओर। यार पोस्ट ग्रेजुएट जो है एमए अवेलेबल है, तीस सीटें हैं, और एमए तेलुगु भी तीस सीटें हैं, एम टेक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिर्फ पच्चीस सीटें हैं, जो कि आई थिंक गेट के थ्रू लेगा ये, ठीक है। और यार MSc mathematics, MSc, MA और रिजर्वेशन सीट्स के अंदर भी कुछ क्राइटेरिया दिया गया है, जैसे कि एससी एसटी वालों को जो है पाँच परसेंट की छूट दी गई है। ओके, सो ये बस यही इन्फॉर्मेशन है। देन हम इसके आगे अगर अपन देखें तो यार रही बात इसके जो है, तो गाइस अब जो है सबसे इम्पोर्टेंट ऑप्शन जो हमारे पास होता है वो है फीस स्ट्रक्चर। तो चलिए हम इसका फीस स्ट्रक्चर भी देख लेते हैं। और I think this is a very best college, अगर मैं मेरे को मौका मिले तो बहुत अच्छा कॉलेज है वैसे। देन इसका जो फीस स्ट्रक्चर बहुत कम फीस है गाइस, इतना इस ज़माने में भाई कौन इतनी कम फीस में पढ़ाता है। फर्स्ट सेमेस्टर की फीस है सिर्फ और सिर्फ नवासी सौ पच्चीस रुपये, सात हज़ार। देन ये इतना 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 भाई साहब इतनी कम फीस। हम्म जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, the fees include admission fees, tuition fees, laboratory fees, library fees, examination fees, sports fees and general. My god, ये सारी की सारी इंक्लूडेड है, फिर भी इतनी कम फीस। हम्म फर्स्ट सेमेस्टर आपका एटलीस्ट नौ हजार रुपए के अंदर कंप्लीट हो जा रहा है गाइस, नौ हजार रुपए में। प्राइवेट वाले हमसे चार साल के पच्चीस लाख रुपए लेते हैं, ठीक है। आईआईटी खड़गपुर जो है हमसे सत्रह अठारह लाख रुपए चार्ज करता है, और ये तुम्हें नौ हजार रुपए में एक सेमेस्टर कंप्लीट करवा दे रहा है। तुम्हारा एक, एक लाख रुपए के अंदर तो तुम्हें डिग्री दे देगा ये बीए की, और अगर तुम प्राइवेट के पास जाओगे तो तुम्हारे पाँच छह लाख रुपए ले लेगा ये। माय गॉड गाइस, ये तो मजे आ गए हमें तो। हाँ, जिसके अच्छे मार्क्स आ गए उसके तो मजे ही मजे हो गए एडमिशन के। यार आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपको बहुत कुछ नसीब होना चाहिए जो भी बच्चे इसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। चाहे किसी के पास कितना भी पैसा क्यों ना हो, चाहे प्रधानमंत्री भी क्यों ना हो, एडमिशन जो होगा वो मार्क्स के बेसिस पे ही होगा। यानी कि अगर आपके बहुत अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो ही आप एडमिशन ले सकते हैं, चाहे कोई भी पॉलिटिशियन हो, नेता हो, कुछ भी हो, अगर वो वहाँ पे अगर बंदूकें भी चला दे, ठीक है, तो भी उसका एडमिशन नहीं हो पाएगा। जी हाँ, ये हमारा देश का सिस्टम बहुत अच्छा है, ठीक है। चाहे अगर प्रधानमंत्री का अगर कोई बेटा भी हो और अगर वो कोई बोले कि मेरा बेटा आईआईटी खड़गपुर में पढ़ेगा, तो आईआईटी खड़गपुर का सिंपल सा यही रूल है कि जो बच्चे जितना ज़्यादा कम्पीट करके आ रहे हैं, जितने ज़्यादा मार्क्स लेके आ रहे हैं, आपके बेटे को भी उतने ही मार्क्स लाने पड़ेंगे, तभी आपका बेटा एडमिशन ले सकता है आईआईटी के अंदर, सीयूसीटी के अंदर, ठीक है। उसके लिए कोई स्पेशल रूल नहीं है कि वो पीएम का बेटा है तो उसको डायरेक्ट सीट दे दी जाएगी, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपका बहुत खुश नसीब है वो लोग जो कि अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट के अंदर पढ़ रहे हैं, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि वहाँ पे पैसों के दम पे नहीं, सिर्फ और सिर्फ मेहनत के दम पे पहुंचा जा सकता है, और वो ही एक ही चीज़ है, ठीक है, वहीं पे जाकर खुशी मिलती है। वरना प्लेसमेंट के नाम पे तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पे आप पैसे कमा सकते हो, लेकिन रियलिटी तो ये है कि वहाँ पे आपको जाने के लिए पैसों की जरूरत नहीं, सिर्फ और सिर्फ आपके कलम की ज़रूरत पड़ती है। तो आप इसको स्पेशल ध्यान रखें और पढ़ाई को बिल्कुल ना छोड़ें, कुछ भी कंडीशन हो जाए, ठीक है guys. Thank you, thank you so much. और ये central university of andharapredesh बहुत अच्छा है। अगर अपन बात करें cucet के स्कोर की, तो 2021 के अंदर जो स्कोर गया था, एटलीस्ट पिछले साल वाला पेपर भी थोड़ा टफ था, 230 प्लस पे हो गया था एडमिशन। ओके, सो आप इस बार मान के चलो कि 250 कम पे तो नहीं हो पाएगा, तो आप खूब प्रिपेयर करिए cucet को और बहुत अच्छे मार्क्स लेके आइए, तभी कुछ हो पाएगा, वरना तो गाइस चांसेस बहुत कम है, ठीक है। तो यार तपा दो अपने आप को, जला दो, ठीक है। और जितने भी लोग हैं, आप किसी को कुछ फर्क नहीं पड़ता कि आप कहीं पे अवेलेबल हो ना हो, शादी पार्टियां दोस्त सब पीछे छोड़ दो, सबको छोड़ दो, बस लग जाओ, अपनी जीत जान लगा दो पढ़ाई के अंदर और फोड़ दो इस cucet को, जेईई मेन को, जितने भी एंट्रेंस एग्जाम है, और दिखा दो इस दुनिया को कि हम भी किसी से कम नहीं है, ठीक है। और अपने छोटों से प्यार करिए, बड़ों का सम्मान कीजिए। Thank you so much.